कितना सुन्दर प्रतिविम्ब है इसका कारण क्या है मेरा रूप सुन्दर है या ये जल सुच्छ है नहीं ये जल स्थिर है शान्त है अंतर देख रहे हैं आप वही जल है वही रूप है किन्तु ये स्थिर नहीं है शान्त नहीं है और इसी कारण मैं अपना प्रतिविम्ब इसमें नहीं देख पा रहा हूं क्रोध के साथ भी यही होता है यदि आप स्थिर है शान्त है तो आप आपकी आत्मा को देख सुन और समझ पाओगे किन्तु क्रोध इस आत्मा की भुकार को पी जाता है इसलिए अपने क्रोध परवश रखें कहीं ऐसा नहों कि मुर्खता के कारण जन्मा ये क्रोध आपको पश्चा ताप के अंत तक ले जाए राधे राधे